अपना स्वागत है study with Neeraj Sir. दोस्तों, वर्णमाला, हिंदी की वर्णमाला सीरीज चल रही है, जहां पर आपको जो है छियासी प्रश्नों की श्रृंखला कराई जाएगी, जो कि हर एग्जाम में इंपॉर्टेंट होंगे, खासकर एग्रीकल्चर, टीए, Sugarcane, लेखपाल, कोई भी परीक्षा हो, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी, एक भी प्रश्न यहाँ से बाहर नहीं आएगा। दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। 56 क्वेश्चन हो गए थे, 57 नंबर पे आते हैं। निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? तो अंतस्थ व्यंजन आपका यारा लावा, पता है आपका जो अंतस्थ व्यंजन है वो यारा लावा है। तो इसमें सिर्फ जो है आपको या मिल रहा है, तो यही आपका आंसर सही होगा। इनमें से ओ का उच्चारण स्थान कौन सा है? ओ का उच्चारण स्थान दोस्तों है बी, मूर्धा। मूर्धा जो है वो ओ से बोला जाता है। चा और छा वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? चा और छा वर्ण का उच्चारण स्थान तालु है। तालु, तालु से चा और छा वर्ण का उच्चारण किया जाता है। साठ क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या अक्षर होती है। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या अक्षर होती है। निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द के द्वितत्व व्यंजन है? द्वितत्व मतलब जो है द्वितत्व व्यंजन है सिक्सटी टू। तो यहाँ पर दिल्ली जो है वो द्वितत्व व्यंजन है। द्वितत्व व्यंजन मतलब जो है जो सेम वर्ण हो, जैसे ला हो तो आधा ला हो, ता हो तो आधा ता हो, का हो तो आधा का हो, ठीक है। हिंदी शब्दकोश में छा, छत्री वाला छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो आपको पता होगा कि छत्री वाला छा किससे मिलकर बना होता है? का और शा से शलजम वाले से मिलकर बना होता है। तो जो है का के बाद आता है छा। छा से छत्री वाली ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? छत्री वाली ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? तो संयुक्त वर्ण है, ये पता है। छा तरंग्या ये संयुक्त वर्ण है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो देखिए हमारा, इससे पहले सब कुछ वहाँ क्लियर किया गया है। 65 निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? 65 अघोष वर्ण आपको पता है सा है, कौन सा? सा। घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? 66 घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो घा जो है वो कंठ से बोला जाता है। निम्नलिखित में संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो आपको पता छात्रंग्या ये संयुक्त व्यंजन है।
ज्ञा से ज्ञानी वर्ण किन वर्णों के संयोग से बनता है? तो जा प्लस इया, जा प्लस इया से बनता है। और जा प्लस इया मैं आपको बता दूँ कि आधा जा हलंत जहाँ होगा वहाँ होगा जा प्लस इया। मतलब अगर जो है ज्ञा आए तो वो दो वर्णों, दो अक्षरों, सॉरी दो वर्णों के योग से बना है जा प्लस इया। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन, कौन वर्ण ओष्ठ नहीं है? सिक्सटी नाइन, तो बड़ा आ जो है यहाँ पर ओष्ठ नहीं है। अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन सा है? तो अल्प प्राण ध्वनियों का समूह जो है चा, जा और इया है। अल्प प्राण मतलब पहला, तीसरा, पांचवा, मतलब महाप्राण मतलब दूसरा, चौथा। वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है, तो वर्ण मीन्स आकाश नहीं होता है, रंग होता है, जाति होती है, अक्षर होती है। और जो सेवेंटी टू, कौन वर्ण घोष नहीं है? अब देखिए घोष और सघोष के लिए मैं आपको घोष सघोष के लिए बहुत सारी ट्रिकें बता दिया हूँ, ठीक है। तो उनको जो है आप जो है पीछे जाकर पढ़िए, ठीक, पूरा पढ़ा है सब। तो इसमें जो है कौन सा वर्ण घोष नहीं है, तो मैं आपको बता दूँ ता जो वर्ण है ता वो घोष नहीं है। कौन सा? ता वर्ण जो है वो घोष नहीं है। किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? तो स्वर के बाद के आने वाली नासिक की ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है। किस शब्द में, किस शब्द में री स्वर नहीं आता है? तो रिवाज में री स्वर नहीं आता है। निम्नलिखित में से दंतव्य वर्ण है। दंतव्य वर्ण आपका ता है। घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? घा का उच्चारण स्थान जो है वो कंठ है। नेक्स्ट पॉइंट सतहत्तर नंबर पे आते हैं। हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान, सकल, सचल, सक्षम शब्दों का सही क्रम क्या है? सतहत्तर नंबर, तो इसका सही क्रम जो है वो संतान है, सकल है, सक्षम है और सचल है। नेक्स्ट पॉइंट, निम्नलिखित में से महाप्राण महाप्राण कौन सा है? तो महाप्राण आपका जो है वो था है। हिंदी शब्दकोश में अंग और आ किस वर्ण के साथ आते हैं?
तो ये हिंदी शब्दकोश में अंग और आह किस वर्ण के साथ आते हैं? तो छोटा आ जो है उसके साथ आते हैं। छा वर्ण किस योग से बना है? का प्लस छा के योग से बना है। निम्नलिखित निम्नलिखित, निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है जिसमें मात्रा नहीं है? तो कलरों में कोई मात्रा नहीं, इसलिए अमात्रिक। टा वर्ग किस प्रकार का व्यंजन है? टा वर्ग जो है वो मूर्धन्य है, मुंह से बोला जाता है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या जो है वो तैंतीस होती है। निम्नलिखित में कौन सा वर्ण अंतस्थ नहीं है? या अलावा अंतस्थ है, हा नहीं है। अघोष वर्ण कौन सा है? तो इसमें से जो सा है वो अघोष वर्ण है। नेक्स्ट पॉइंट, खड़ी पाई वाले व्यंजनों को संयुक्त रूप में कैसे बनाया जाना चाहिए? खड़ी पाई वाले व्यंजनों को संयुक्त रूप में कैसे बनाया जाना चाहिए? तो मैं आपको बता दूं, खड़ी चौपाई को हटाकर बनाया जाना चाहिए। ये दोस्तों जो है छियासी प्रश्न हैं। यहाँ से मैं आपको बता दूं, कोई भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट नहीं छूटेगा जो है मैं आपको बता दूं। इसलिए आप जो है study with Neeraj sir को जो है चैनल को सब्सक्राइब करिए, study with Neeraj sir, ठीक है। आपको सारे वीडियो जो है मिलेंगे आपको। आप इससे संबंधित A G T A Sugarcane लेखपाल का नोट्स अगर आप लेना चाहते हैं तो आप seven three seven nine eight two three three six eight पर कॉल कर सकते हैं। तो आप seven three seven nine eight two three three six eight पर कॉल कर सकते हैं। Seven three seven nine eight two three three six eight पर कॉल कर सकते हैं। आपको पूरा कंप्लीट नोट्स आपके घर तक पहुंचाया जाएगा। दोस्तों चैनल को हमारे study with Neeraj Sir को जो है सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक कमेंट करिए, जिससे आने वाले समय में आपको अच्छे अच्छे video A G T S sugar cane से संबंधित, लेखपाल से संबंधित मिले। दोस्तों ये हमारा वर्णमाला टॉपिक समाप्त हुआ। नेक्स्ट हम फिर आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।